तो आज देश चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस का जश्न मना रहा है। हर बार की तरह इस बार भी देशवासियों Kartavaya Path पर पहुंचेंगी, तिरंगा वहां पर फहराया जाएगा, 21 तोपों की सलामी दी जाएगी। काफी भव्य ये नजारा होता है। हमारे साथ तीन मेहमान बने हुए हैं, गुरुदेव जी बने हुए हैं, विशंबर दयाल जी हैं, साथ में हमारे साथ कैप्टन रिटायर्ड आलोक बंसल जी भी हमारे साथ बने हुए हैं। बंसल जी, क्योंकि आज कहा जा रहा है कि आज की जो थीम है वो आत्मनिर्भर भारत, 21 तोपों की सलामी दी जाएगी, वो भी भारतीय तोपें होंगी। उसके बाद परेड में जो भी हथियार शामिल किए जाएंगे वो सभी मेड इन India होंगे। तो इसे किस तरह से देख रहे हैं आप चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर?
देखिए, एक बहुत बड़ी उपलब्धि है क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फोकस जो है मेक इन India पे रहा है और मेक इन India का जो मेन जो थ्रस्ट है वो रक्षा क्षेत्र पे है। और अभी तक हमारे पास एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण टैग था कि हम दुनिया के सबसे बड़े शस्त्रों के आयातक थे। अब उस आयातक से हमें निर्यातक बनने की जो चेष्टा है उसमें जितनी सफलता पाई है उसको हम दिखाएंगे मेक इन India के माध्यम से। ये मेरे ख्याल से बहुत बड़ी चीज होगी क्योंकि हमारे यहाँ विदेशी मेहमान होंगे, काफी बड़ी संख्या में लोग आए होंगे और वो देखेंगे कि भारत में बनी हुई शस्त्र प्रणालियां जो है कितनी सक्षम है, कितनी अच्छी हैं, और उसको दिखलाने का मेरे ख्याल से इससे बेहतर एक कोई मौका नहीं हो सकता। तो ये देश की जो तकनीकी क्षमता है उसको भी परिदर्शित करेगा रक्षा क्षमताओं के अलावा।
गुरुदेव जी, आपसे मैं जानना चाहूंगा, क्योंकि थोड़ी देर पहले जिस तरह से हम जिक्र कर रहे थे, मैं चाह रहा हूं वो किस्सा भी आप सुनाएं, क्योंकि हम दर्शकों को बता दें गुरुदेव जी के जो पिताजी थे स्वर्गीय जसवीत जसदेव सिंह जी, तो वो कमेंट्री करते हैं।
जसदेव सिंह
आपने बचपन से उनकी आवाज टीवी पे सुनी होगी, गणतंत्र दिवस पर जो आवाज सुनाई देती थी वो इनके पिताजी की थी, लेकिन उनकी एक ख्वाहिश अधूरी रह गई थी, उसके बारे में थोड़ा बताएं।
उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरसठ से ये बात आपने एक छू देने वाली बात की। जसदेव सिंह जी अनाउंसर के तौर पे आकाशवाणी जयपुर से आए थे। जब चीन की लड़ाई हुई तो इंदिरा जी आईएनबी मिनिस्टर थी और वो दिल्ली स्टेशन पे अच्छी से अच्छी आवाज़ें देश की इकट्ठी करना चाहती थी, तो उनका भी तबादला जयपुर से दिल्ली हुआ। तो वो ऐसे समय पे दिल्ली स्टेशन पे आए थे जब जज्बा था एक देश में बहुत राष्ट्रीयता का, और उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश यही थी कि वे अपने जिनको वो अपना गुरु मानते थे, स्वर्गीय अंग्रेजी के कमेंटेटर मेलविल डिमेलो, उनके साथ-साथ Republic Day या गणतंत्र दिवस की जो परेड दिल्ली में होती थी उसका आंखों देखा विवरण आकाशवाणी पर सुना सके।
जी।
टेलीविज़न तो होता नहीं था। तो उन्नीस सौ तिरसठ में उनकी ये ख्वाहिश पहली बार पूरी हुई और उसके बाद वे लगातार रेडियो करते रहे। फिर रेडियो के बाद में टेलीविज़न का ज़माना आया तो वे टेलीविज़न में चले गए और टेलीविज़न वालों ने यूँ कहिए उनको झपट लिया और लगातार तो उनचास बार उन्होंने 49 उनचास बार उन्होंने जी हाँ एक आध बार बीच में नहीं कर पाए, लेकिन उनचास बार उन्होंने ये कमेंट्री की।
उनचास बार गणतंत्र दिवस की कमेंट्री।
तो उनकी ये ख्वाहिश अधूरी रह गई कि वे पचास बार गणतंत्र दिवस की कमेंट्री कर सकें, पर हर चीज़ पूरी नहीं होती है। इसी तरह से उन्होंने कोई तीस पैंतीस बार लाल किले से पंद्रह अगस्त की भी जो है स्वतंत्र।
ऐसी अपनी मिसाइल होनी चाहिए जो एयरक्राफ्ट से आप फायर करके दुनिया के टैंकों को डिस्ट्रॉय, दुश्मन के टैंकों को डिस्ट्रॉय कर सकें। तो पूरा का पूरा जो, जो आज आप देख रहे हो आत्मनिर्भर, ये एक बहुत लंबी मुहिम है और इसके लिए मैं समझता हूँ हमारे डीआरडीओ साइंटिस्ट, हमारे यूजर्स, हमारी जो देश की काबिलियत है ये उसको दर्शाती है। और भारत को आत्मनिर्भर होना पड़ेगा सुरक्षा के मामले में, क्योंकि आज जो युद्ध हम देख रहे हैं रशिया और यूक्रेन का, उससे एक चीज़ बहुत स्पष्ट है कि जो देश दुनिया को आप तो कह रहे हैं ग्लोबल विलेज है, लेकिन जब बात इंडिविजुअल सिक्योरिटी की आती है, सुरक्षा की आती है, अपने मान सम्मान की आती है, तब कहीं ना कहीं जब तक आपके पास अपना हथियार नहीं है, अपना ट्रेंड सैनिक नहीं है, अपनी बहादुर सेना नहीं है, अपनी जनरलशिप नहीं है, जब तक आपकी अपनी सोच नहीं है, आप लड़ाई में आगे आने वाले समय में जो।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.